हेलो स्टूडेंट्स, तो बच्चों आज हम मेरी गोल्ड में यूनिट फाइव जू मैनर्स की एक पोएम सीखेंगे। So let's start, read and enjoy this poem. तो चलो बच्चों आज हम जू मैनर्स की एक पोएम सीखते हैं। यहाँ पर आपको जू में बहुत सारे एनिमल्स दिखाई दे रहे हैं। So let's start. Be careful what you say or do when you visit the animals at the zoo. तो यहाँ पर जब आप जू में जा रहे होते हैं तब आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ रहना पड़ता है कि आप क्या बोलते हो और क्या करते हो। नेक्स्ट आगे, don't make fun of the camel's hump, he is very proud of his noble bump. तो यहाँ पर कैमल की बात हो रही है कि यहाँ पर हमें जो कैमल का हम्प है उसका हमें मजाक नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो भी उसके उसको जो उम्दा बम्प मिला है उसके लिए वो भी बहुत गर्व है। नेक्स्ट आगे, don't laugh too much at chimpanzee. तो यहाँ पर आगे चिंपांजी की बात हो रही है कि हमें चिंपांजी के ऊपर बहुत सारा हंसना नहीं चाहिए। He thinks he is as wise as you और मी। वो भी सोचता है कि वो आपके और मेरी तरह समझदार है। नेक्स्ट आगे नेक्स्ट पेज में, and the penguins strutting around the lake can understand remarks you make. और यहाँ पर जो पेंगुइन्स है पोएम में, ये भी जो लेक के आजू बाजू गर्व से चलते हैं वो भी समझ सकते हैं कि हम उसके बारे में क्या सोचते हैं। नेक्स्ट आगे, treat them as well as they you do you and you will always be welcome at the zoo. तो यहाँ पर आगे कहा गया कि हम जैसे हम यहाँ पर एनिमल्स के साथ पेश आएँगे वो भी हमारे साथ वैसे ही पेश आएँगे। इस और हमेशा हम जब ज़ू में जाएँगे तो वो हमारा अच्छे से welcome करेंगे। तो बच्चों हमने यहाँ पर एक ज़ू मैनर्स की पोएम सीखी और यहाँ पर this is written by Eileen Matthes. चलो बच्चों आगे हम न्यू वर्ड सीखते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट वर्ड है प्राउड। प्राउड मीन्स गर्व। नेक्स्ट है नोबल। नोबल मीन्स उम्दा। नेक्स्ट है वाइस। वाइस मीन्स समझदार। नेक्स्ट है पेंगुइन्स। पेंगुइन्स तो अभी आपने पोएम में देखा पेंगुइन्स। नेक्स्ट है स्ट्रटिंग। स्ट्रटिंग मीन्स गर्व से चलना। एंड लास्ट में है रिमार्क्स। रिमार्क्स मीन्स कुछ नोटिस करना, रिमार्क करना। नेक्स्ट बच्चों आगे रीडिंग is fun. तो चलो अब हम रीडिंग में फन करेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? What do you see at the zoo? आप ज़ू में क्या देखते हो? तो हमने आगे पोएम में ज़ू में कौन कौन से एनिमल्स देखे? चिंपांजी, कैमल, पेंगुइन्स, ये सारे एनिमल्स हमने ज़ू में देखे। नेक्स्ट आगे what does the camel have on its back? Camel के बैक के ऊपर, पीठ के ऊपर क्या होता है? तो उसका आंसर आएगा camel have, camel has a hump on its back. चलो बच्चों नेक्स्ट आगे let's talk. तो चलो अब हम यहाँ पर कुछ बात करेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है have you been to a zoo? क्या आप कभी भी ज़ू, कभी भी ज़ू पर गए हो? ऑफ कोर्स आप ज़ू पर गए ही होगे। चलो next, name the animals which have you seen in a zoo. Say the names in your own language and then in English. तो बच्चों आपने जो एनिमल्स ज़ू में देखे उनके नेम्स आपको बोलने हैं। वो एनिमल्स के नेम फर्स्ट आपको अपनी लैंग्वेज में बोलने हैं और बाद में आपको इंग्लिश में बोलने हैं। नेक्स्ट आगे name the animals you like the most, why. तो बच्चों आपने जो एनिमल्स को तो बच्चों यहाँ पर आपको ज़ू में जो एनिमल जो सबसे अच्छा लगता है उसके बारे में आपको उसके नेम्स कहने हैं और आपको क्यों अच्छे लगते हैं वो भी आपको बताना है। Next, did you feed any any animals at zoo? Should we tease animals? तो बच्चों आपने क्या कभी ज़ू में एनिमल्स को फीड किया है? ऑफ कोर्स आपने फीड किया होगा। Should we tease animals? क्या हमें एनिमल्स को टीज करना चाहिए? तो ये तो बैड हैबिट है क्योंकि हमें एनिमल्स को टीज नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट आगे let's listen. तो चलो बच्चों आपको यहाँ पर सुनना है। Listen and put tick against the words that the teachers say. तो बच्चों यहाँ पर आपको टू साइड में वर्ड्स दिए गए हैं, वो साइड वो साइड में से जो टीचर वर्ड बोलते हैं उसके सामने आपको राइट करना है। तो चलो अब हम यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट वर्ड मैंने बोला है ईट, तो आपको यहाँ पर ईट पे राइट करना है। नेक्स्ट है thank, तो आपको यहाँ पर thank में राइट करना है। नेक्स्ट है फैन, तो आपको फैन में राइट करना है। नेक्स्ट है मच, तो आपको यहाँ पर मच में राइट करना है। एंड लास्ट में है वॉल, तो आपको यहाँ पर वॉल में राइट करना है। तो बच्चों इसी तरह जो आपके टीचर्स वर्ड्स बोल रहे हैं उसके सामने आपको टिक राइट करना है।
नेक्स्ट से अलाउड। तो चलो बच्चों आपको यहाँ पर जोर से बोलने हैं ये rhyming words. Bump, hump, dump. Next है crowd, crow, cloud and claw. Next है noise, price, size, pies and flies. तो बच्चों ये सारे वर्ड्स आपको जोर से बोलने हैं। नेक्स्ट आगे लेट्स सिंग एंड एक्ट। तो बच्चों चलो आपको यहाँ पर गाना है और एक्ट करना है। The elephant walks like this and that, he he is so tall and fat. तो यहाँ पर एक एलिफेंट की बात हो रही है कि एलिफेंट कैसे चलता है, ऐसे वैसे चलता है, और वो कैसा है, वो टॉल है और वो फैट मीन्स मोटा है। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ सेंटेंस एलिफेंट के पिक्चर के ऊपर लिखा है। He has no fingers, he has some toes, but oh my goodness what a big nose. तो बच्चों यहाँ पर एलिफेंट के फिंगर्स नहीं होते हैं, लेकिन उसके कुछ टोस होते हैं। और देखो यहाँ पर एलिफेंट की कितनी अच्छाई है कि यहाँ पर इसकी नाक कितनी लंबी है, बहुत बड़ी। तो चलो आगे make sentence using this and that. तो बच्चों आपको यहाँ पर दिस एंड दैट लेके कोई भी सेंटेंस बनाने हैं। आप यहाँ पर लिख सकते हो this is a cat, that is a dog, this is an elephant, that is a camel, this is a hen, that is a crow. तो बच्चों इसी तरह आप यहाँ पर दिस दैट लेके कोई भी सेंटेंस कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट लेट्स राइट. तो चलो बच्चों आपको यहाँ पर कुछ लिखना है। A visit to my village. तो चलो बच्चों आपको अपने गांव की मुलाकात लेनी है। Filling the blanks with the words from the box. तो बच्चों आपको यहाँ पर दिए गए बॉक्स में से वर्ड्स आपको सिलेक्ट करने हैं। तो चलो फर्स्ट हम वर्ड्स रीड करेंगे। यहाँ पर है हॉर्सेस, नेक्स्ट है विलेज, नेक्स्ट है कैट, नेक्स्ट है डॉग्स, नेक्स्ट है मिल्क, नेक्स्ट है किटन्स, नेक्स्ट है हे, नेक्स्ट है पॉन्ड, नेक्स्ट है ग्रैंड मदर, नेक्स्ट है काउ, नेक्स्ट है कॉक एंड लास्ट में है हेन। तो ये सारे वर्ड्स आपको यहाँ पर बॉक्स में दिए हैं। तो चलो अब हम आगे देखते हैं। In June we went to a village. तो बच्चों आपको यहाँ पर ब्लैंक में विलेज लिखना है। यहाँ पर आपको विलेज का पिक्चर दिया है। Where my grandmother lives. यहाँ पर ग्रैंड मदर का पिक्चर है तो आपको यहाँ पर ब्लैंक में लिखना है grandmother. She has a farm.
नेक्स्ट आगे on her farm there are many animals means कि उसके खेत में बहुत सारे एनिमल्स है। There are two horses तो बच्चों आपको यहाँ पर कितने हॉर्सेस दिखाई दे रहे हैं? टू तो आपको यहाँ पर लिखना है हॉर्सेस क्योंकि यहाँ पर हॉर्सेस का पिक्चर है और यहाँ पर नेक्स्ट किसका पिक्चर है? एक कैट आपको यहाँ पर कैट लिखना है। विथ इट्स किटन्स यहाँ पर किटन्स का पिक्चर है। थ्री डॉग्स यहाँ पर थ्री डॉग्स है। नेक्स्ट आगे यहाँ पर वन हैन यहाँ पर हैन का पिक्चर है तो आपको हैन लिखना है। As well as a cock तो यहाँ पर कॉक का पिक्चर है तो आपको यहाँ पर लिखना है कॉक एंड ए काव तो यहाँ पर काव का पिक्चर है तो आपको ब्लैंक में लिखना है cow. Every morning she feeds her animals with hay तो यहाँ पर आपको घास दिखाई दे रहा है तो आपको यहाँ पर लिखना है हे ब्लैंक में और मिल्क और यहाँ पर मिल्क का पिक्चर भी है तो आपको यह ब्लैंक में लिखना है milk. They drink water from pond on the farm तो यहाँ पर आपको एक पॉन्ड दिखाई दे रहा है तो आपको ब्लैंक में लिखना है पॉन्ड। तो बच्चों, इसी तरह आपको पिक्चर्स देख के फिलिंग the blanks complete करने हैं। नेक्स्ट आगे composition corner look at the picture and filling the blanks तो बच्चों, आपको यहाँ पर पिक्चर देखना है और फिलिंग the blanks complete करने हैं। तो यहाँ पर पहले हम वर्ड्स रीड करेंगे। यहाँ पर है लाइंस फ्लावर्स बर्ड्स नेक्स्ट है टू बी एंड बर्ड्स तो चलो अब हम यहाँ पर फिलिंग the blanks complete करेंगे। This is a dash तो यहाँ पर बच्चों आपको पिक्चर में क्या दिखाई दे रहा है? बी तो आपको यहाँ पर लिखना है this is a bee it has dash on its wings तो बच्चों आपको यहाँ पर विंग्स में क्या दिखाई दे रहा है? लाइंस तो आपको यहाँ पर लिखना है lines it has two antennas तो बच्चों आपको यहाँ पर बी के कितने एंटेनास दिखाई दे रहे हैं? टू तो आपको यहाँ पर लिखना है two it buzzed from flowers तो यहाँ पर बी कहाँ पर बैठी है? फ्लावर्स के ऊपर। तो आपको यहाँ पर लिखना है flowers. It buzzed and buzzed and came to the zoo. और आगे यहाँ पर बी बस करके जू पर पहुँच गई। नेक्स्ट let's do तो चलो बच्चों, आपको यहाँ पर कुछ करना है। Help the bee to reach its home तो बच्चों, आपको यहाँ पर बी को अपने घर तक पहुँचने में हेल्प करनी है। What are the things that it met on the way that rhyme with bee तो बच्चों, आपको यहाँ पर जो बी को रास्ते में जो मिले हैं, उसके साथ जो राइम होते हैं, वो आपको कहने हैं। तो चलो यहाँ पर बी है, फर्स्ट आपको उनका वे ट्रेस करना है। तो यहाँ पर बी यहाँ पर से जाएगी तो यहाँ पर रास्ते में उसे मिला पी। नेक्स्ट यहाँ पर आएगा ट्री। नेक्स्ट यहाँ पर ऐसे जाएगी तो नेक्स्ट ऐसे, तो यहाँ पर उसे मिला की। नेक्स्ट यहाँ पर उसे मिला टी और नेक्स्ट यहाँ पर मिला, नेक्स्ट यहाँ पर जो उसका घर है वहाँ तक ये पहुँच गई, जो उसका घर हाई होता है। तो बच्चों इसी तरह आपको बी का वे ट्रेस करना है। नेक्स्ट आगे look at the pictures and filling the blanks. तो बच्चों आपको यहाँ पर पिक्चर देखना है और filling the blanks fill up करने हैं। तो बच्चों यहाँ पर लायन का पिक्चर है तो आपको यहाँ पर लिखना है L I O N lion. Next यहाँ पर है टाइगर, तो आपको यहाँ पर लिखना है T I G E R tiger. Next यहाँ पर है वुल्फ, तो आपको यहाँ पर लिखना है W O L F wolf. Next यहाँ पर है डियर, तो आपको यहाँ पर लिखना है D double E R deer. Next यहाँ पर है जैकल, तो आपको यहाँ पर लिखना है J A C K A L jackal. Next यहाँ पर है आउल, तो आपको यहाँ पर लिखना है O W L owl. Next यहाँ पर है मंकी, तो आपको यहाँ पर लिखना है M O N K E Y monkey. Next यहाँ पर है बैर, तो आपको यहाँ पर लिखना है B E A R bear. Next यहाँ पर है चिंपांजी, तो आपको यहाँ पर लिखना है C H I M P A N Z double E chimpanzee. और लास्ट में यहाँ पर है जिराफ, तो आपको यहाँ पर लिखना है G I R A double F E giraffe. तो बच्चों यहाँ पर इसी तरह आपको एनिमल्स के नेम कंप्लीट करने हैं। नेक्स्ट आगे बच्चों let's make the noises that animals make. तो बच्चों आपको यहाँ पर जो एनिमल्स के साउंड्स होते हैं वो आपको करने हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट हम ये साइड वाले रीड करेंगे। Roar like a lion, neigh like a horse, quack like a duck, bleat like a goat, grunt like a pig. Okay बच्चों नेक्स्ट आगे हम ए साइड के रीड करेंगे। Bark like a dog, moo like a cow, chirp like a sparrow, chatter like a monkey, hiss like a snake. तो बच्चों यहाँ पर ये सारे एनिमल्स के नॉइसेस थे। नेक्स्ट आगे join the dots, complete the name of the animal. तो बच्चों आपको यहाँ पर ए डॉट्स को ज्वाइन करना है और यहाँ पर जो एनिमल का नेम है वो आपको कंप्लीट करना है। तो बच्चों यहाँ पर ये कौन सा एनिमल बन गया? तो यहाँ पर ये बन गया डायनासोर। तो आपको यहाँ पर लिखना है D I N O S A U R dinosaur.
नेक्स्ट आगे बच्चों let's practice. तो चलो आपको यहाँ पर प्रैक्टिस करना है। तो यहाँ पर फर्स्ट वर्ड है own, O W N own. Next यहाँ पर है calm, C O M E calm. Next यहाँ पर है house, H O U S E house. बच्चों आपको अच्छे से लिखना है, मैं यहाँ पर अच्छे से लिख नहीं सकती तो आपको अच्छे से कंप्लीट करना है। नेक्स्ट यहाँ पर है cloud, C L O U D cloud. Next यहाँ पर है लकी, तो आपको यहाँ पर लकी लिखना है। एंड लास्ट में यहाँ पर है फनी। तो बच्चों इसी तरह आपको ये सारे वर्ड्स अच्छे से कंप्लीट करके इसकी प्रैक्टिस करनी है। तो बच्चों हम यहाँ तक सीखते हैं, बाकी का नेक्स्ट पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। Okay, bye bye, thank you.